नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में शिक्षक व छात्र छात्राओं को उपस्थिति अब ई विद्यावाहिनी ऐप में बनेगी। रांची जिले के सभी सरकारी विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को अपनी उपस्थिति एवं विद्यालय में अध्ययनरत बच्चों को उपस्थिति ई विद्यावाहिनी ऐप के माध्यम से ऑनलाइन बनानी होगी। इसके लिए बाकायदा विभागीय दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि इस ऐप के माध्यम से प्राप्त रिपोर्ट में शिक्षकों की उपस्थिति 80 प्रतिशत बताई जा रही है, जबकि बच्चों की उपस्थिति सिर्फ छियालीस प्रतिशत ही बन पाई है। ऐसे में उठ रहे सवालों के मद्देनजर विभाग ने सख्ती बरतते हुए सभी शिक्षकों व विद्यालय प्रधानों को दिशा निर्देश दिया है कि इस ऐप के माध्यम से शत प्रतिशत उपस्थिति बनाई जाए ताकि जिले में पठन पाठन के स्तर को उच्च किया जा सके। यह भी कहा गया है कि अपनी उपस्थिति के साथ साथ छात्र छात्राओं की उपस्थिति कैसे बढ़े, इस पर भी शिक्षकों को कसरत करनी होगी। आज महालया के साथ साथ बेटी दिवस। आज घर की खुशियों और शान का दिन है क्योंकि आज बेटी दिवस है और महालया भी। महालया नवरात्रि और दुर्गा पूजा के शुरुआत का दिन है। महालया के दिन ही पितरों को विदाई दी जाती है और आदि शक्ति का धरती पर स्वागत किया जाता है, इसलिए नारी शक्ति का प्रतीक यह दिन बेहद खास है। बता दें, आज लड़कियां किसी भी क्षेत्र में पीछे नहीं है, हर क्षेत्र में पहचान बना रही है। फिर भी समाज में कई ऐसे जगह हैं जहां उन्हें कमतर आंका जाता है। इसी कमतर आंकने की सोच को बदलने का दिन आज है। रांची और धनबाद में चाइल्ड पोर्नोग्राफी के खिलाफ सीबीआई का छापा। सीबीआई ने ऑपरेशन मेघ चक्र के तहत बाल यौन उत्पीड़न से संबंधित सामग्री के ऑनलाइन प्रसार से जुड़े दो मामलों में शनिवार को Jharkhand, बिहार और पश्चिम बंगाल समेत 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में उनसठ ठिकानों पर छापा मारा है। इनमें Jharkhand के रांची और धनबाद, बिहार के सारण और भागलपुर व पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद, बर्धमान शामिल हैं। महाराष्ट्र में सीबीआई ने आठ ठिकानों की तलाशी ली है। इसके अलावा हरियाणा, उत्तराखंड, गुजरात, यूपी, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, हरियाणा, छत्तीसगढ़, दिल्ली, केरल, पंजाब, तमिलनाडु, असम, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा और हिमाचल प्रदेश में सीबीआई ने बाल यौन उत्पीड़न से संबंधित सामग्री मामले में तलाशी ली है। अधिकारियों ने बताया है कि छापेमारी इंटरपोल सिंगापुर से मिली सूचना और पिछले साल के ऑपरेशन कार्बन के दौरान प्राप्त खुफिया जानकारी के आधार पर है। Jharkhand में आठ महीने में दस हाथियों की मौत। Jharkhand में हाथियों और इंसान के बीच संघर्ष का सिलसिला थम नहीं रहा है। केवल इस साल के बीते आठ महीने की बात करें तो हाथियों के हमले से जहां पचपन लोगों ने जान गंवाई है, वहीं अलग अलग जगहों से दस हाथियों की मौत हुई है।
हाल ही घटना बताती है कि इस संघर्ष के चलते कितना नुकसान हो रहा है। Jharkhand के पलामू टाइगर रिजर्व के लाटू जंगल से बीते इक्कीस सितंबर को वन विभाग की टीम ने हाथी का कटा हुआ दांत बरामद किया। वहीं फॉरेस्टर परमजीत तिवारी के मुताबिक टीम को देखते ही तस्कर हाथी दांत फेंक कर भागने में सफल रहा। इसी तरह रामगढ़ जिला अंतर्गत मांडू प्रखंड के डुमरी जंगल में भी बीते 15 सितंबर को एक हाथी मारा गया है। जेएमएम ने हेमंत सरकार की गिनाई उपलब्धियाँ। झामुमो ने हेमंत सोरेन सरकार के एक हजार दिन पूरे होने पर सरकार की उपलब्धियाँ गिनाई है। पार्टी के केंद्रीय कार्य समिति सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि हेमंत सरकार ने सकारात्मक सोच के साथ एक हजार दिन का कार्यकाल पूरा किया है। अभी 825 दिन और शेष हैं। जन सरोकार को लेकर राज्य सरकार आगे बढ़ रही है। एक हजार दिन तो झांकी है, अभी एक लाख दिन आने बाकी हैं। उन्होंने कहा है कि सरकार के एक हजार दिन में 500 दिन ऐसे रहे जब वह जीवन व जीविका चुनौती बनकर खड़ी रही। विषम परिस्थिति में भी सरकार ने यहाँ के लोगों के लिए कई तरह की योजनाएँ शुरू की। सरकार ने शेष 500 दिन में ऐसे काम किए हैं जो पिछले 75 साल में किसी सरकार ने नहीं किया है। Jharkhand पहुँचे भाजपा प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी। राज्यसभा में भाजपा के मुख्य सचेतक व प्रदेश प्रभारी डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने कहा है कि भाजपा कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। इसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बूथ अध्यक्ष से सीधा संवाद करते हैं। कार्यकर्ता का पद सर्वोपरि है जो कभी पूर्ण नहीं होता। कार्यकर्ता भाव ही पार्टी की पूंजी है। Jharkhand के संगठन में कार्यकर्ता सहज सरल स्वभाव के हैं और पार्टी के विचार के प्रति समर्पित हैं। मैं भी एक कार्यकर्ता के रूप में Jharkhand में संगठन का कार्य करूँगा। ऐसे ही कार्यकर्ताओं के सहयोग और समर्पण से पार्टी Jharkhand के सभी चौदह लोकसभा सीटों पर विजय प्राप्त करेगी। श्री वाजपेयी शनिवार को भाजपा कार्यालय में प्रदेश पदाधिकारियों, विभाग व प्रकोष्ठ संयोजकों की परिचयात्मक बैठक में बोल रहे थे। रांची में दुर्गा पूजा पर तीन सौ छियासी करोड़ के कारोबार की उम्मीद। नवरात्र सोमवार से शुरू हो रहा है। इससे पहले ही राजधानी का बाजार भी त्योहारी मूड में नजर आने लगा है। कई कंपनियों में बोनस की घोषणा हो चुकी है। इसे देखते हुए बाजार के जानकार इस बार जमकर धनवर्षा होने की उम्मीद जता रहे हैं। दो पहिया, चार पहिया, गारमेंट, ज्वेलरी से लेकर अन्य बाजारों में पूरी तैयारी है। कोई नए कलेक्शन के साथ बाजार में है तो कोई ऑफरों के साथ छूट दे रहा है। इस बार के त्योहारी सीजन में राजधानी में ज्वेलरी, गारमेंट, दो पहिया, चार पहिया में अन्य उपभोगी वस्तुओं के बाजार में कुल मिलाकर करीब तीन सौ छियासी करोड़ रुपए का कारोबार होने का अनुमान लगाया गया है।
Jharkhand के 24 जिलों के हर पंचायत में खुलेगा डिजिटल पंचायत पाठशाला। डिजिटल शिक्षा अभियान को लेकर Jharkhand के सभी 24 जिलों में एक मुहिम के तौर पर डिजिटल पंचायत पाठशाला सभी पंचायतों में खोले जाएंगे। रांची प्रेस क्लब में आयोजित एक कार्यशाला के दौरान डिजिटल पंचायत पाठशाला के संस्थापक सौरभ कुमार ने कहा है कि ग्रामीण भारत को डिजिटल प्लेटफॉर्म से जोड़कर एक नई शिक्षा प्रणाली विकसित की जाएगी, जिसके तहत ग्रामीण नौजवानों को डिजिटल पंचायत पाठशाला में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, उसके सामाजिक सरोकार और हर सवालों का सटीक जवाब डिजिटल के प्लेटफॉर्म पर निःशुल्क दिया जाएगा। सौरभ ने कहा है कि Jharkhand को हम पूरे देश का डिजिटल पंचायत पाठशाला के तौर पर एक मॉडल बनाने जा रहे हैं। बिना लाइसेंस खाद्य सामग्री बेचने वाले कारोबारी जाएंगे जेल। बिना लाइसेंस अथवा रिन्यूअल कराए हुए खाद्य सामग्री बेचने वाले कारोबारियों एवं दुकानदारों पर कार्रवाई होगी। इस संबंध में अभिहित अधिकारी स्तर अनुमंडल पदाधिकारी धनबाद ने सभी खाद्य कारोबारियों को निर्देशित किया है। जिला प्रशासन 28 सितंबर को कला भवन में खाद्य लाइसेंस अथवा रजिस्ट्रेशन के लिए कैंप लगाने जा रहा है। इसमें खाद्य सामग्री बेचने वाले तमाम दुकानदारों अथवा कारोबारियों को लाइसेंस अथवा रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। बिना लाइसेंस अथवा रजिस्ट्रेशन के खाद्य सामग्री बेचने वाले दुकानदारों को छः महीने के जेल अथवा पाँच लाख रुपए जुर्माना लग सकता है। जिला प्रशासन की टीम आवेदन के बाद ऐसे कारोबारियों की धरपकड़ करेगी। बता दें, खाद्य कारोबारियों में लगे कारोबारियों को पंद्रह लाख रुपए से अधिक के अनुभव होने पर खाद्य आपूर्ति का लाइसेंस लेना अनिवार्य होगा। कस्तूरबा विद्यालय से दसवीं की दो छात्रा लापता। कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में पढ़ रही दसवीं कक्षा की दो छात्रा के विद्यालय परिसर से लापता हो जाने का मामला प्रकाश में आया है। घटना गोड्डा के हिरनपुर थाना क्षेत्र के घाघर जानी स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय का है। मामले को लेकर विद्यालय के वार्डन की ओर से हरिनपुर थाना पुलिस को लिखित शिकायत भी दी गई है, जिस पर एसपी के निर्देश पर मामला दर्ज कर पुलिस मामले में आगे के अनुसंधान में जुट गई है। हालांकि प्रारंभिक जांच में पुलिस को अभी कुछ खास सुराग हाथ नहीं लगा है। पुलिस का दावा है कि जल्द ही दोनों नाबालिग छात्रा की सकुशल बरामदगी कर ली जाएगी। बच्चा चोर की अफवाह में ग्रामीणों ने युवक को पीटा। गोड्डा के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बड़े कल्याणी गांव में अज्ञात युवक को ग्रामीणों ने बच्चा चोर की अफवाह में बेरहमी से पिटाई कर दिया। घटना की जानकारी होने पर पीड़ित को पुलिस ने सदर अस्पताल में भर्ती कराया है। नगर थाना के एएसआई ने युवक के बारे में जानकारी लेना चाहिए, मगर बेहोशी की अवस्था में रहने के कारण युवक कोई जानकारी नहीं दे पाया। इधर सदर अस्पताल में पहुंचे एसडीपीओ आनंद मोहन सिंह ने ऑन ड्यूटी डॉक्टर के जरिए पीड़ित से बात करनी चाहिए, लेकिन युवक होश में नहीं आ पाया। वहीं इस मामले में पुलिस अधीक्षक नाथू सिंह मीणा ने बताया है कि बड़ी कल्याणी गांव में उक्त युवक के साथ मारपीट की गई है।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक 29 को। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 29 सितंबर को होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में शाम चार बजे से होने वाली इस बैठक में कई निर्णय लिए जाने हैं। दुर्गा पूजा सहित कई त्यौहार को देखते हुए राज्य सरकार कई बड़े भी फैसले ले जा सकते हैं। इसके अलावा कैबिनेट में विकास योजनाएं भी स्वीकृत की जाएगी। कैबिनेट की बैठक को देखते हुए मंत्रिमंडल सचिवालय एवं समन्वय विभाग ने सभी विभागों से प्रस्ताव मांगे हैं। Jharkhand में फिर खोले जाएंगे छप्पन सौ स्कूल। Jharkhand में विलय हुए छप्पन सौ स्कूलों को फिर से खोला जाएगा। इन स्कूलों को खोलने की तैयारी अंतिम चरण में है। बंद हुए वैसे स्कूल जहां के भवन जर्जर हैं उन्हें नहीं खोला जाएगा, जबकि अन्य स्कूलों में पढ़ाई फिर से शुरू की जाएगी। संबंधित स्कूल में जो शिक्षक कार्यरत थे उन्हें दूसरे स्कूल से वापस लाकर पदस्थापित किया जाएगा। वहीं पोषक क्षेत्र में आने वाले बच्चों को इसी स्कूल में पढ़ाया जाएगा। राज्य सरकार इसका प्रस्ताव कैबिनेट की बैठक में लाने की तैयारी कर रही है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पिछले महीने ही शिक्षा सचिव से इसकी जिलावार रिपोर्ट तलब की थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.